बहुत बहुत स्वागत है सभी का हमारे youtube channel Students Media में। मैं हूं राज और आप देख रहे हैं Students Media YouTube channel. Bihar B.ed admission 2024 Bihar से वैसे छात्र छात्राएं जो बीएड करना चाहते हैं, ग्रेजुएशन कंप्लीट होना चाहिए। आवेदन करने के अंतिम दिन तक भी आपका ग्रेजुएशन का रिजल्ट आ गया तो आप फॉर्म को भर सकते हैं, अदरवाइज आप नहीं भर सकते हैं। यदि आप पीजी वगैरह कर रहे हैं, कंटिन्यू है अभी, और एडमिशन के समय तक ऑनलाइन जो होगा उसका जो लास्ट डेट है उस दिन तक आपका पीजी कंप्लीट नहीं हुआ, रिजल्ट फाइनल सेमेस्टर का नहीं आया, तो आप बीएड तो कर लीजिएगा, लेकिन बीएड और पीजी साथ में लगाइएगा तो वैलिड नहीं माना जाएगा, इस बात का ध्यान रखिएगा। आप में से बहुत सारे जो है कि छात्र छात्राएं मैसेज कर रहे थे आवासीय सर्टिफिकेट को लेकर के कि सर आवासीय लगेगा या कौन कौन से डॉक्यूमेंट लगेगा, और मेरे पास ये डॉक्यूमेंट है, ये है, ये नहीं है, तो हमें पहले बनवा लेना पड़ेगा। मोटा मोटी ये था कि Documents कौन कौन से लगेंगे पहले आप बता दीजिए। तो तमाम Students हम इस Video बताएंगे कि आप जब ऑनलाइन आवेदन करेंगे तो आवेदन के समय कौन कौन डॉक्यूमेंट लगेगा। आवेदन कर लीजिएगा, उसके बाद से आप एंट्रेंस एग्जाम दीजिएगा, पास हो जाइएगा, तो फिर एडमिशन की जो है कि प्रक्रिया शुरू होगी। तो फिर एडमिशन के समय कौन कौन से Documents लगेंगे, यानी दो चीज, एक तो आवेदन के समय कौन कौन से Documents लगेगा और दूसरा एडमिशन के समय कौन कौन से Documents लगेगा। दोनों के ऊपर इस Video में हम बात करेंगे। आप अंतिम क्षण तक बन रहे हैं, लेकिन उससे पहले आज हम आपको बताने वाले हैं bihar b.ed entrance exam 2024 की तैयारी के लिए बेस्ट बुक के बारे में, जो कि चक्षु प्रकाशन का है। जी हाँ, यदि आप भी कर रहे हैं bihar b.ed entrance exam 2024 की तैयारी और चाहते हैं अच्छे कॉलेज में अपना एडमिशन लेना, तो अभी शुरू करें चक्षु प्रकाशन के इस STUDY GUIDE बुक के साथ अपनी तैयारी, जिसमें आपको मिलेगा 2100 प्लस ऑब्जेक्टिव प्रश्न विद सॉल्यूशन, 6 सॉल्व पेपर पूरे व्याख्यान के साथ। तो देर किस बात की, डिस्क्रिप्शन में दिए गए AMAZON और FLIPKART के लिंक के माध्यम से अभी ऑर्डर करें, या आप चाहे तो अपने नजदीकी मार्केट से भी इसको ऑफलाइन मोड में खरीद सकते हैं। साथ ही तमाम Students चक्षु प्रकाशन का ये प्रैक्टिस सेट भी ले ले एंट्रेंस एग्जाम के लिए, ताकि आपका प्रैक्टिस घर बैठे इतना शानदार हो जाए कि परीक्षा में आप एक भी क्वेश्चन को ना छोड़े और सभी क्वेश्चन को सही से अटेम्प्ट करके आए। तो तमाम Students, यदि हम डेट की बात करें तो आप देख पा रहे हैं यह है आपका डेट, जिसमें बीएड entrance exam के लिए आप लोगों ने देखा होगा, Video बनी थी इस पर, 9 तारीख से 9 अप्रैल से ऑनलाइन आवेदन होना है और यहाँ पर आप देख पा रहे हैं 4 मई तक लास्ट डेट है। ये बिना फाइन के साथ है, यदि लेट हो जाता है तो 5 मई से लेकर के 11 मई तक भी आप फॉर्म भर सकते हैं, लेकिन आपको लेट फाइन देना होगा। ये सारी जो है कि आप देख पा रहे हैं इसमें सारा डिटेल्स बता दिया गया है एंट्रेंस एग्जाम वगैरह को लेकर के, एडमिट कार्ड वगैरह को लेकर के, तो ये आपको पता होगा। अब हम डॉक्यूमेंट की बात करते हैं तो आप देख पा रहे हैं ये सब डॉक्यूमेंट है। अब देखिए on the time of admission जहां पर लिखा हुआ है, ये आपको ऑनलाइन आवेदन करते समय नहीं देना है। देखिए आवेदन करते समय क्या क्या लगेगा, तो ग्रेजुएशन का फाइनल ईयर का मार्कशीट, इसका डिटेल्स आपको देना है ग्रेजुएशन का, प्लस में आपको अपलोड करना होगा। अब देखिए कॉलेज लिविंग सर्टिफिकेट यानी सीएलसी है ग्रेजुएशन वाला, तो ये कब लगेगा, ऑनलाइन करते समय नहीं, जब आप लोग एंट्रेंस एग्जाम पास कर जाइएगा, इसलिए मैंने यहाँ पर लिख दिया है। ये एडमिशन के समय लगेगा, एंट्रेंस एग्जाम पास कर गए आप, उसके बाद से आपका कॉलेज आपको मिल गया, कॉलेज एडमिशन के लिए गए, तब आवेदन करते समय नहीं। उसके बाद देख पा रहे हैं माइग्रेशन सर्टिफिकेट है। ये माइग्रेशन सर्टिफिकेट ये तब देना पड़ता है जब आप यूनिवर्सिटी चेंज करते हैं। मान लेते हैं कि आप बिहार यूनिवर्सिटी से ग्रेजुएशन किए हुए हैं, या आप मिथिला यूनिवर्सिटी से किए, आप पटना यूनिवर्सिटी से किए हुए हैं, किसी भी यूनिवर्सिटी से किए हुए हैं, लेकिन बीएड में एडमिशन के लिए आप ऑनलाइन किए, एंट्रेंस एग्जाम दिए, आप पास हो गए, लेकिन अब मन आ गया कि नहीं हमको मान लीजिए कोई कॉलेज मिल गया, कोई ऐसा कॉलेज मिल गया जो कि आपके यूनिवर्सिटी का नहीं है जहां से आप स्नातक किए थे, किसी दूसरे यूनिवर्सिटी का है, तो किसी दूसरे यूनिवर्सिटी का बीएड कॉलेज आपको मिला और वहां जाके एडमिशन लीजिएगा, तो फिर आपको माइग्रेशन सर्टिफिकेट आपको देना पड़ेगा अपने यूनिवर्सिटी से ला करके। यूनिवर्सिटी चेंज करने के लिए माइग्रेशन याद रखिएगा, और कॉलेज चेंज करने के लिए सीएलसी, ये दो चीजें। और ये तब कब लगेगा, जब एडमिशन होगा उस वक्त, ऑनलाइन करते समय नहीं। ऑनलाइन करते समय देखिए ऊपर वाला मैंने कहा ग्रेजुएशन का मार्कशीट, उसके बाद से अब देखिए इंटर का मार्कशीट, इसका डिटेल्स प्लस में इसको अपलोड करना होगा ऑनलाइन करते समय। उसके बाद से मैट्रिक का मार्कशीट, इसका डिटेल्स प्लस इसको अपलोड करना होगा। उसके बाद से आधार कार्ड, इसका जो है कि आधार नंबर प्लस में अपलोड करने के लिए कहेगा तो अपलोड करना होगा। आवासीय सर्टिफिकेट, मामला यहाँ पर फंसा हुआ था, तो आवासीय सर्टिफिकेट मैंडेटरी होता है, एकदम कंपलसरी, नहीं है तो बनवा लीजिए। अब कहिए कि सर हम दो साल पहले बनवाए थे वो चल जाएगा क्या, तो हाँ चल जाएगा, लेकिन ध्यान रखिए, देखिए अब दो जो दो तीन साल से बन रहा है बिहार में आवासीय, वो ऑनलाइन बनता है, ऑनलाइन होता है, और जब बन जाने के बाद हम लोग ऑनलाइन डाउनलोड भी कर लेते हैं, उस पर क्यूआर कोड भी रहता है और फोटो भी रहता है। तो जो भी आवासीय जो ऑनलाइन आपने बनवाया है, ऑनलाइन कोई भी आवासीय बनता है उसका वैलिडेशन लाइफ टाइम रहता है। तो दो साल पहले का है, चाहे एक साल पहले का है, चाहे छह महीना पहले का है, आपने ऑनलाइन बनवाया है, क्यूआर कोड वाला है। यदि हम आपको उदाहरण के लिए हम आपको दिखाए तो दिखाते हैं, रुकिए, देखिए ये वाला यदि ऐसा है आपका, देखिए यहाँ पर नीचे क्यूआर कोड है, ऊपर फोटो है, और ये ऑनलाइन आवेदन हुआ था और ऑनलाइन बना भी, बन करके आया तो ऑनलाइन डाउनलोड भी कर लिए। तो मतलब कि ऐसा वाला आवासीय बना आपका हुआ है तो कोई टेंशन नहीं है, इसका वैलिडिटी लाइफ टाइम होता है तमाम स्टूडेंट। और नहीं बना हुआ है तो फिर बनवा लीजिए आप बिहार के निवासी है तो, क्योंकि बिना आवासीय के आप ऑनलाइन नहीं कर सकते। उसके बाद ये कास्ट सर्टिफिकेट, कास्ट सर्टिफिकेट जिस पर लागू होगा उन्हीं को डालना है, जनरल वाले के लिए तो खैर नहीं है। तो यदि आप बीसी, ईबीसी, एससी, एसटी से आप बिलोंग करते हैं तो आप बनवा लीजिए। उसके बाद से आप देख पा रहे हैं डिसेबिलिटी सर्टिफिकेट, ये किन के लिए है, जो दिव्यांग हैं उनके लिए। तो आ, कोई दिव्यांग है, डिसेबल्ड है किसी भी आ, रूप में, तो वो अपना बनवा ले, क्योंकि इससे जो है कि आपको छूट मिल जाता है एडमिशन में, प्लस में इन स्टूडेंट के लिए जो है कि सीट भी रिजर्व रहता है गवर्नमेंट कॉलेज में, तो वहां पर फायदा हो जाता है। तो यदि है डिसेबल तो बनवा लीजिए। उसके बाद से फोटोग्राफ और सिग्नेचर, ये सिग्नेचर Hindi और English दोनों में लगेगा, और फोटोग्राफ, ये तो खैर कोई बड़ी बात नहीं है। तो ये जो मोटा मोटी जो अभी डॉक्यूमेंट है कौन, एक तो ऊपर वाला ग्रेजुएशन वाला, ये आपको आवेदन के समय लगेगा। उसके बाद से फिर वो दो नंबर और तीन नंबर छोड़ दीजिए, फिर इतना जो है ये इतना सारा लगेगा। और इफ एप्लीकेबल, इफ एप्लीकेबल यहाँ पर जो लिखा हुआ है इसमें से यदि आप पे लागू होता है तो ठीक है, आप पे लागू नहीं होता है तो फिर ये जरूरी नहीं है। जैसे कि कास्ट सर्टिफिकेट जनरल वालों के लिए जरूरी नहीं है और दिव्यांग सर्टिफिकेट डिसेबिलिटी वाले जो ठीक ठाक है उनके लिए जरूरी नहीं है। तो मोटा मोटी ये सब जो है कि आपको सर्टिफिकेट आवेदन करने के लिए रहना चाहिए जब ऑनलाइन आवेदन होगा तब। और जब ऑनलाइन आवेदन हो जाएगा, एंट्रेंस एग्जाम दे दीजिएगा, पास हो जाएगा, जब एडमिशन की बारी आएगी तो एडमिशन के लिए यदि आप सेम यूनिवर्सिटी के कॉलेज में बीएड में एडमिशन होगा तो माइग्रेशन नहीं लगेगा, सिर्फ सीएलसी लगेगा। सीएलसी तो खैर लगेगा। और यदि यूनिवर्सिटी चेंज हुआ तो ये आपको माइग्रेशन सर्टिफिकेट भी आपको देना पड़ेगा। तो उम्मीद है कि जो डॉक्यूमेंट वाला कंफ्यूजन था वो आपको समझ में आ गया होगा। कुछ सवाल और है बीएड से संबंधित, आप कमेंट में अपनी बात रख सकते हैं, Video बनाने की हम पूरी कोशिश करेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद आपका इस Video देखने के लिए।